Hello and welcome friends, दूसरा जो तरीका है ट्रांस्पोस फर्मूले को यूज करने का वो क्या हो सकता है? वो हो सकता है फॉर्मूला का यूज करके, देखी, मैंने आपको पेस्ट स्पेसल में बताया था कि वहाँ पर एक ट्रांस्पोस उप्शन मिल जाता है और वहाँ से आप ये काम कर सकते हैं लेकिन दूसरा तरीका क्या है? फर्मूले को यूज करके, तो फर्मूला आप कैसे लगाएंगे? फर्मूला लगाने में परसानी है, क्या परसानी है देखिए? जैसे आप यहाँ पर ट्रांस्पोस लगाएंगे, यह देखिए, यह ट्रांस्पोस फर्मूला आपको मिल जाएगा और यहाँ से आपको क्या करना है, यह data select कर लेना है, ठीक है, अब यह data है आपका, कुछ इस तरीके से, यह आपना select कर लिया, ब्रैकेट को close किया, और press enter, तो यहाँ पर ये hash value करके error आ जाता है, ठीक है, अब यह error ना आए, इसके लिए आपको करना क्या है, यह error ना आए, इसक से पहले तो वो cell वो area highlight कर लिजे जहां पर आपको यह data ले के आना है ठीक है तो जैसे ही आप area को highlight करेंगे तो यहां पर अब हमें formula लगाना है तो चलिए लगा लेते हैं क्या दिक्कत है तो यहां पर लगाने के बाद आपको क्या करना है यही चीज आपको select कर लेनी है कुछ को close कर दीजिए और आपको control shift और enter प्रेस करना है enter मत प्रेस कीजिएगा control shift और then enter तो आप देखेंगे कि सारी values आ चुकी है चीक है total को छोड़ करके क्योंकि total में मैंने formula यूज किया था that's why यहाँ पर total नहीं आ रहा है बाकी सारी चीजें आपकी आसानी के साथ आ जाएंगे ठीक है